कोई भी बच्चा पैदा होता है बट मेटाबॉलिज्म फीमेल्स में क्या हो। Hi hello everyone, hello my kids, कैसे हो तुम सब? आई होप बेटा सब बहुत अच्छे हो गए और लास्ट लेक्चर को तुम लोगों ने बहुत ही केयरफुली स्टडी भी किया होगा, ठीक है। तो लास्ट लेक्चर में बेटा हम लोगों ने पढ़ा था pituitary gland के बारे में और देखा कि आखिर में उसकी पोजीशन कहाँ पर है। वहाँ पर उसके दो पार्ट्स थे जिसमें हमने देखा कि कौन सा पार्ट डायरेक्टली कंट्रोल में है हाइपोथैलेमस के और किस पार्ट को कंट्रोल करने के लिए हाइपोथैलेमस hormones को सिक्रीट करता है। समझ पा रहे हो? तो बेटा वहाँ पर pituitary gland से हमने देखा कि बहुत सारे hormone सिक्रीट होते हैं, ठीक है, चाहे वो पार्स डिस्टैलिस की बात हो, चाहे इंटरमीडिया की बात हो, चाहे फिर वहाँ पर पार्स नर्वोसा की बात हो। समझ पा रहे हो? वहाँ पर हमने देखा कि ग्रुप ऑफ hormone है, ठीक है, जिसमें कि सबसे ज़्यादा hormone सिक्रीट करने वाला पार्ट कौन सा है बेटा? वहाँ पर anterior pituitary है, ठीक है। तो आज हम वहाँ पर एक एक hormone लेंगे और देखेंगे कि आखिर में कौन सा hormone जब pituitary से सिक्रीट होता है तो वो हमारी बॉडी में कौन कौन से फंक्शन को ट्रिगर करता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर hormone की बात करेंगे बेटा पार्स डिस्टैलिस के, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले और सबसे इम्पॉर्टेंट hormone जो कि है growth hormone. जैसे कि नाम में ही दिख रहा है बेटा ग्रोथ, यानी कि क्या करेगा, ग्रोथ को प्रमोट करेगा, ग्रोथ को प्रमोट करेगा। तो देखो regulates the growth in the human, ठीक है। जब कोई भी बच्चा पैदा होता है बेटा तो growth hormone जैसे जैसे बॉडी में बढ़ता है वैसे वैसे उसके बॉडी की ग्रोथ बढ़ती है, ठीक है। और आगे हम देखेंगे कि अगर इनिशियल स्टेज में growth hormone का क्या हो जाए, सिक्रीशन कम हो जाए, तो लोगों की ग्रोथ सही तरीके से नहीं हो पाती है। और सबसे बड़ा एग्जाम्पल हम देखते हैं कि वहाँ पर हाइट कम रह जाती है। समझ पा रहे हो? एक बार इनिशियल स्टेज में, इनिशियल स्टेज में जब क्या हो रहा है, ग्रोथ हो रही है, जो हमारी बोन्स हैं वो ग्रोथ कर रही हैं, वो क्या कर रही हैं, ग्रोथ कर रही हैं। और जब हमने बोन्स स्टडी की थी तो एपिफाइसिस और एपिफाइसिस दोनों एंड पर एक हम लोगों ने वहाँ पर लेबलिंग की थी कि वो क्या पार्ट था, एपिफाइसिस था, ठीक है। तो वो क्या होता है, एक पर्टिकुलर टाइम तक ही वहाँ पर ग्रोथ शो होती है, ठीक है। जैसे ही एपिफाइजियल प्लेट्स में क्या होता है, ऑसिफिकेशन हो जाता है वहाँ पर, ठीक है, एपिफाइजियल क्लोजर कहते हैं। उसके बाद बेटा कितना भी growth hormone पी लो, तुम्हारी हाइट बढ़ने वाली नहीं है, ठीक है। तो बात तो की हमने कि ग्रोथ बढ़ रही है, लेकिन ग्रोथ कैसे बढ़ रही है? तो ये क्या करता है, मेटाबॉलिज्म को प्र, प्र, प्रमोट करता है, ठीक है, मेटाबॉलिज्म को प्रमोट करता है बेटा।
मेटाबॉलिज्म को प्रमोट करता है। प्लस इसके साथ ही तुम्हारा बोन्स, कार्टिलेज और टिश्यूज की ग्रोथ को क्या करेगा बेटा, प्रमोट करेगा, ठीक है। दूसरा hormone प्रोलैक्टिन। प्रोलैक्टिन, जैसे ही हम प्रोलैक्टिन पढ़ते हैं तो हमें तुरंत ट्रिगर होना चाहिए मिल्क के बारे में। किसके बारे में? मिल्क के बारे में। तो जब बेबी का बर्थ होता है उसके बाद क्या होता है, फीमेल्स में क्या देखने को मिलता है, मिल्क का सिक्रीशन, ठीक है, मिल्क का सिक्रीशन। लेकिन बिफोर द प्रेगनेंसी किसका फॉर्मेशन, मैमरी ग्लैंड्स का, ठीक है। तो जो ग्रोथ ऑफ मैमरी ग्लैंड्स है बेटा, जो ग्रोथ ऑफ मैमरी ग्लैंड्स हैं वो किसके रिस्पॉन्स में होगा, प्रोलैक्टिन के रिस्पॉन्स में। और जब बेबी का बर्थ हो जाएगा तो फॉर्मेशन करेगा मिल्क का, सिक्रीशन नहीं कराएगा बेटा, ठीक है। सिक्रीशन के लिए अभी देखेंगे दूसरा hormone आएगा ऑक्सीटोसिन, ठीक है। तो प्रोलैक्टिन क्या कराएगा, फॉर्मेशन कराएगा मिल्क का, और उससे पहले मैमरी ग्लैंड्स का क्या करेगा, डेवलपमेंट, ठीक है। अब आ गया टीएसएच, thyroid stimulating hormone. ये क्या करता है बेटा, thyroid gland पर जाता है और thyroid hormones के सिक्रीशन और सिंथेसिस को क्या करता है, प्रमोट करता है, ठीक है। एसीटीएच ये क्या करेगा, synthesis and secretion of hormones from the adrenal cortex, ठीक है। नाम ही देखो, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक hormone, ठीक है, यानी कि एड्रिनल कॉर्टेक्स पर काम करने वाला है। Luteinizing hormone, very very important, और इसे ह्यूमन रिप्रोडक्शन में बहुत डिटेल में पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मेल के केस में क्या होगा, ये करेगा सिंथेसिस और करेगा सिक्रीशन किसका, एंड्रोजन्स का। और हम सबसे अच्छा एग्जाम्पल एंड्रोजन्स का कौन सा पढ़ते हैं, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन। अब इधर आ जाओ, फीमेल्स में क्या होगा, फीमेल्स में क्या करेगा, ओव्यूलेशन को इंड्यूस करेगा, ठीक है। जब हम पढ़ते हैं वहाँ पर मेंस्ट्रुअल साइकिल तो देखते हैं जब एलएच आता है तभी क्या होता है, ओव्यूलेशन होता है और फिर लूटियल फेज में ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है। तो देखो fully mature follicles and maintains corpus luteum, ठीक है, यानी कि luteal phase of the menstrual cycle. FSH follicle stimulating hormone, ये क्या करेगा, स्टिमुलेट करेगा growth and development of ovarian follicle in females और रेगुलेट स्पर्मेटोजेनेसिस इन मेल्स, ठीक है। यानी कि ओवरऑल देखो तो फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स को यहाँ पर कौन इंड्यूस करेगा, एफएसएच। समझ पा रहे हो? नेक्स्ट पे देखो, अब यहाँ पर एक पार्स इंटरमीडिएट से सिक्रीट होने वाला hormone एमएसएच, ठीक है, एमएसएच मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग hormone, ये क्या करेगा बेटा, मेलानोसाइट्स पर काम करेगा, जो कहाँ प्रेजेंट होंगी, स्किन में, और रेगुलेट करेगा पिगमेंटेशन, ठीक है, कि स्किन पर क्या पिगमेंटेशन का पैटर्न होगा, समझ पा रहे हो, तुम बहुत ज़्यादा गोरे होगे, सांवले होगे या फिर उससे भी ज़्यादा, समझ पा रहे हो। पार्स नर्वोसा दो hormone, ठीक है, ऑक्सीटोसिन और वेजोप्रेसिन, ठीक है, न्यूरॉन्स में बनते हैं हाइपोथैलेमस में, और यहाँ पर पोस्टीरियर pituitary के अंदर एक्सॉन से रिलीज होते हैं, इसीलिए इन दोनों hormones को कलेक्टिवली न्यूरो hormones भी बोलते हैं बेटा, ठीक है, इन दोनों को न्यूरो hormones भी कहते हैं, याद रखोगे। ये दोनों hormones बेटा याद रखना, यही दो hormones हैं जो पोस्टीरियर pituitary से निकल रहे हैं। और अगर बात करें ऑक्सीटोसिन की, तो तुम एक बात याद रखो कि ऑक्सीटोसिन हमेशा इजेक्शन करवाता है, हमेशा इजेक्शन करवाता है, चाहे वो बने बनाए मिल्क का हो या फिर टाइम ऑफ बर्थ। जब बेबी में हम टाइम ऑफ बर्थ पर पार्चुरेशन पढ़ते हैं तो देखते हैं कि जब बेबी का बर्थ होता है तो वहाँ पर यूटरस में जो कॉन्ट्रैक्शन होता है ना बेटा, उसके लिए भी कौन रिस्पॉन्सिबल है, ऑक्सीटोसिन, ठीक है। तो हमेशा इसका फंक्शन एक नॉर्मल तरीके से तुम याद रखते हो कि हमेशा इजेक्शन का है, ठीक है, बेबी को यूटरस से इजेक्ट कराना, चाहे फिर आ, मिल्क को मेमोरी ग्लैंड से बाहर इजेक्ट कराना, समझ पा रहे हो। तो देखो uterine contraction at the time of birth and milk ejection from mammary gland. Milk बनाएगा कौन, प्रोलैक्टिन, और इजेक्ट कौन कराएगा, ऑक्सीटोसिन, ठीक है। इसी का एक सिंथेटिक फॉर्म मिलता है मार्केट में जो कैटल्स के लिए यूज़ किया जाता है, उनके अंदर यहाँ पर मिल्क इजेक्शन को बढ़ाने के लिए, समझ पा रहे हो। Vasopressin, vasopressin stimulates reabsorption of water and electrolyte from the kidney, ठीक है। तो वेजोप्रेसिन के रिसेप्टर्स कभी-कभी पूछे जाते हैं कि कहाँ कहाँ होते हैं, तो ये होते हैं बेटा डीसीटी पर, ये होते हैं कलेक्टिंग डक्ट पर, और इसी के साथ साथ ब्लड वेसल्स पर भी इसके रिसेप्टर्स पाए जाते हैं बेटा, ठीक है। क्या यहाँ पर ये फंक्शन ऑफ hormones तुम समझ पा रहे हो? बहुत इजी है बेटा।
यहाँ पर जब पीछे देखेंगे तो यहाँ पर तुम growth hormone को बहुत अच्छे से पढ़ना, क्योंकि ये बहुत ही फेवरेट hormone है एग्जाम वालों का पूछने के लिए। और बाकी एलएच और एफएसएच को तो हम डिटेल में पढ़ते ही हैं रिप्रोडक्शन के अंदर। और thyroid stimulating hormone किसको टारगेट करेगा? thyroid ग्लैंड को। और प्रोलैक्टिन क्या करेगा? मिल्क का फॉर्मेशन कराएगा। समझ पा रहे हो? ठीक है। और यहाँ पर ये दो न्यूरो hormone तुम्हें याद रखने हैं, जो कि डायरेक्ट सिंथेसिस कहाँ होती है? हाइपोथैलेमस में, और सिक्रीशन कहाँ होता है? पोस्टीरियर pituitary से। और ये हो गया एमएसएच, जो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए? स्किन के पिगमेंटेशन के लिए। समझ पा रहे हो बेटा? तो अब हम अपनी नेक्स्ट ग्लैंड पे चलेंगे। अच्छा, डिसऑर्डर्स, ओके। क्या होगा अगर hormones बढ़ जाएं, क्या होगा अगर hormones नॉर्मल से कम हो जाएं, ठीक है, उसी को कह देंगे डिसऑर्डर्स। ठीक है, एक ऑर्डर था, उसी में क्या हो गया, गड़बड़ी हो गई, तो क्या कह दिया बेटा, डिसऑर्डर कह दिया। ठीक है, अच्छा, hyper secretion of growth hormone, growth hormone बेटा बढ़ जाए, growth hormone बढ़ जाए तो दो स्टेजेस होंगी। कितनी स्टेजेस होंगी? दो। एक तो ये होगा कि जब हम पैदा हुए थे उसी टाइम बहुत ज़्यादा क्या बढ़ा हुआ था, growth hormone. तो ये जो जिजांटिज्म है, यानी कि नॉर्मल जो अपन की हाइट होती है उससे भी बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल हाइट, ठीक है, क्योंकि छोटे थे बेटा, एपिफाइजियल क्लोजर नहीं था, एपिफाइजियल क्लोजर नहीं था, हाइट बढ़ती ही चली गई, बोन्स ग्रो करती ही चली गई, और नॉर्मल जो हाइट होती है ह्यूमन की लगभग छः फीट, उससे भी ज़्यादा लंबा आदमी, तो क्या कह देंगे, जिजांटिज्म। ये कब होगा? जब इनिशियल स्टेज में होगा, इनिशियल स्टेज में growth hormone ज़्यादा हो, ठीक है। फिर आता है एक्रोमेगैली। अब बेटा बीस साल के हो चुके हैं, पच्चीस साल के हो चुके हैं, एपिफाइजियल क्लोजर हो चुका है, बोन्स ग्रो नहीं कर सकती, हाइट नहीं बढ़ सकती, फिर भी क्या हुआ, हाइपर सिक्रीशन हुआ growth hormone का, तो क्या होगा, ये जो लोअर जॉ है ये बाहर आ जाता है, नाक थोड़ी सी बड़ी हो जाती है, तो क्या कह देते हैं, एक्रोमेगैली, ठीक है, यानी कि जो सर का साइज है वो थोड़ा सा कंपेरेटिवली कैसा लगेगा, बड़ा लगेगा बेटा, ठीक है। ये कब होगा, जब बाद में, जब बाद में growth hormone का अमाउंट ज़्यादा होगा, इनिशियल नहीं, एपिफाइजियल क्लोजर के बाद, समझ पा रहे हो। अब hyper secretion of prolactin, prolactin बढ़ा रहे तो क्या होगा, मे हाइंडर मेंस्ट्रुएशन, अच्छा ओके, मेंस्ट्रुएशन को हैंडल कर सकता है बेटा, क्योंकि जब तक प्रोलैक्टिन बढ़ा है ये किसको इनहिबिट करता है, जीएनआरएच को, ठीक है। और जीएनआरएच नहीं आएगा तो फिर एलएच और एफएसएच नहीं आएंगे, और एलएच और एफएसएच नहीं आएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, मेंस्ट्रुएशन, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो हैंडल कर जाएगी। May cause impotency. Hyper secretion of TSH, thyroid stimulating hormone ज़्यादा हो गया तो thyroid को भी ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा, स्टिमुलेट करेगा, और सिम्टम्स आएंगे बेटा ग्रेव्स डिजीज़ की तरह। ग्रेव्स डिजीज़ क्या है, एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर, ठीक है, जो किसकी वजह से होता है, hyper secretion of thyroid hormones, ठीक है। और हाइपर सिक्रीशन ऑफ thyroid कब होगा, जब टीएसएच ज़्यादा आ जाए, समझ पा रहे हो। हाइपर सिक्रीशन ऑफ ग्रोथ, अच्छा हाइपो है, ओके, growth hormone का सिक्रीशन कम हो जाए, क्या हो जाए, कम हो जाए, तो क्या होगा, pituitary ड्वार्फिज्म, इंसान बौना रह जाएगा बेटा, ग्रोथ ही नहीं हो पाएगा। टीएसएच कम हो जाए तो क्या होगा, thyroid एट्रोफी, ठीक है। Hyper, hyposecretion of luteinizing hormone क्या होगा, ल्यूटिनाइजिंग hormone ही नहीं आ रहा है तो स्टेरिलिटी इन फीमेल्स, ओव्यूलेशन पर जाकर के असर होगा, ठीक है बेटा। इफेक्ट ऑन टेस्टोस्टेरोन प्रोडक्शन, समझ पा रहे हो, मेल्स के अंदर, ये तो फीमेल्स की बात है, लेकिन ये बात है बेटा मेल्स की। मेल्स के अंदर टेस्टोस्टेरोन के प्रोडक्शन पर इफेक्ट हुआ, क्योंकि एलएच ही जाकर के लेडिग सेल्स को क्या करता है, स्टिमुलेट करता है, किसके प्रोडक्शन के लिए, एंड्रोजन के प्रोडक्शन के लिए, समझ पा रहे हो। हाइपोसिक्रीशन ऑफ एफएसएच, एफएसएच क्या था, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग hormone, मतलब गैमीट्स के डेवलपमेंट के लिए यही रिस्पॉन्सिबल है, तो क्या होगा, फेल्योर ऑफ गैमीट फॉर्मेशन, ठीक है। हाइपर सिक्रीशन ऑफ एसीटीएच, ये क्या करेगा, excessive growth of adrenal cortex, ठीक है। हाइपर हो गया तो ग्रोथ भी एक्सेसिव, समझ पा रहे हो। ये तो कुछ डिसऑर्डर्स थे pituitary से रिलेटेड। अब आ जाओ बेटा thyroid पर, कहाँ है thyroid, ये, ये है thyroid, ठीक है। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि आखिर बेटा है कहाँ thyroid, आखिर thyroid कहाँ है, लोकेशन, ठीक है, तो जस्ट बिलो द लैरिंग्स, ठीक है, just below the larynx, larynx के नीचे, और पार्शियली रैप करती है किसको, ट्रैकिया को, ठीक है, पार्शियली रैप ट्रैकिया, ठीक है। ट्रैकिया क्या है बेटा? विंड पाइप है। ट्रैकिया क्या है? विंड पाइप है। अब देखो यहाँ पर इस तरीके से देखो, इस तरीके से दो लोब दिखाई दे रही हैं। कितनी लोब दिखाई दे रही हैं? दो। और जब हम देखते हैं बेटा कोई बटरफ्लाई, तो ऐसे ही उसका मिडिल बॉडी होता है, फिर इधर एक पंख, फिर पंख, फिर पंख और फिर एक पंख, ठीक है। इस तरीके से तो होती है तितली। इसी तरीके से thyroid दिख रही है लगभग, देखो, इसीलिए इसको बटरफ्लाई ग्लैंड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बटरफ्लाई ग्लैंड, ठीक है, क्योंकि ये है बेटा बाइलोब्ड है, दो लोब्स हैं इसमें, और इसलिए इसी को बटरफ्लाई ग्लैंड भी कहते हैं। अब देखो ध्यान दो जरा सा इधर, मान लो सपोज एक ये लोब हो गई और एक ये लोब हो गई। अब आपस में ये एक कनेक्टिव टिश्यू के स्ट्रक्चर से जुड़े हुए होते हैं, जिसको क्या कहते हैं? इस्थमस कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? इस्थमस कहते हैं, ठीक है। तो ज़रा सा इधर आओ, यहाँ पर देखो बोथ लोब्स, यानी कि इसकी दोनों lobes jointed by jointed by a connective tissue, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू। और इस कनेक्टिव टिश्यू का क्या नाम है बेटा? इस्थमस, ठीक है, इस्थमस। आया समझ में? तो देखो अगर इस thyroid को, ये जो thyroid बाइलोब्ड दिख रही है, इसको थोड़ा सा बड़ा करके देखें, यानी कि इसके इंटरनल स्ट्रक्चर में झांकें तो कुछ इस तरीके का दिखता है बेटा, ठीक है। यहाँ पर कुछ गोले जैसे नजर आते हैं, ये गोले, इन गोलों को क्या कहते हैं बेटा? फॉलिकल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? फॉलिकल्स कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दो, thyroid के अंदर ही फॉलिकल्स हैं, जिसको एक फॉलिकल की अगर लेयर देखी जाए, एक फॉलिकल की अगर लेयर देखी जाए तो यहाँ पर कई अलग-अलग, ये देखो सेल्स एक साथ ग्रुप होकर बना रही हैं फॉलिकल्स को, और ये जो अलग-अलग सेल हैं इन्हें क्या कह देंगे? Follicular cells. फॉलिकल्स को अब ज़रा सा छोड़ दो, ज़रा सा छोड़ दो। अब देखो फॉलिकल्स के बीच में कुछ स्पेस नज़र आ रहा है, कुछ स्पेस नज़र आ रहा है, और यहाँ पर एक अलग टाइप की सेल्स होती हैं, ठीक है, एक अलग टाइप की सेल्स होती हैं, ठीक है। तो अगर इसको हम कह दें फॉलिकल ठीक है। और ये जो फॉलिकल को बनाने वाली सेल्स क्या हो जाएंगी? फॉलिक्यूलर सेल्स, फॉलिक्यूलर सेल्स। और ये अंदर का पार्ट हो जाएगा कोलॉइड। क्या हो जाएगा बेटा? कोलॉइड। ये क्या हो जाएंगी? फॉलिकल्स के बाहर जो स्पेस है वहां पर सेल्स प्रेजेंट हैं, कहते हैं बेटा पैराफॉलिक्यूलर सेल्स, ठीक है, पैराफॉलिक्यूलर सेल्स। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो? यही हम आगे देखेंगे कि जो बीच बीच में सेल्स प्रेजेंट हैं यही बनाती हैं कैल्सीटोनिन को, ठीक है, या फिर थायरोकैल्सीटोनिन को, जो बॉडी में कैल्शियम को कंट्रोल करता है, ठीक है। क्या इतनी बात समझ पा रहे हो बेटा? ठीक है, तो यहाँ पर बात हो गई, बाइलोब्ड है, बटरफ्लाई ग्लैंड कहते हैं, और कहाँ पर है? लैरिंग्स के नीचे ट्रैकिया के, ट्रैकिया को पार्शियली रैप करती है। दूसरी बात, एक रिक्वायरमेंट है बेटा, किसकी? आयोडीन की, ठीक है। Iodine is required for normal functioning of, normal functioning of, of thyroid, ठीक है, ऑफ thyroid. अब बात उठती है कि आखिर भैया thyroid क्या करेगा, तो जो बेटा thyroid है हमारी, ये टू hormones का सिंथेसिस करती है, ठीक है, एक तो टी थ्री और दूसरा टी फोर, ठीक है। टी थ्री क्या है? टेट्रा आयोडोथायरॉक्सिन, और टी फोर क्या, सॉरी टी थ्री क्या है? ट्राई आयोडोथायरॉक्सिन, और टी फोर क्या है? टेट्रा आयोडोथायरॉक्सिन, ठीक है। अब बात हुई कि आखिर ये फॉलिकल्स हैं, इनमें किस तरीके से thyroid hormones का सिंथेसिस होता है, तो चलो ज़रा देखते हैं। देखो सपोज ये हमने देखा thyroid को, ये है बेटा thyroid. अब यहाँ पर इसी तरीके से तो प्रेजेंट थे ना, इसी तरीके से फॉलिकल्स प्रेजेंट थे, तो एक फॉलिकल को, एक फॉलिकल को हमने उठाकर यहाँ पर बनाया तो हम देखते हैं कि कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर नज़र आता है, ठीक है, इस तरीके का स्ट्रक्चर नज़र आता है जिसमें ये सेल्स काम करेंगी, ये सेल्स काम करेंगी और hormones का सिंथेसिस एक इनएक्टिव फॉर्म में करके यहाँ पर रखेंगी, ठीक है, इनएक्टिव फॉर्म में करके यहाँ पर रखेंगी। उस इनएक्टिव फॉर्म को थायरोग्लोब्यूलिन कहते हैं, ठीक है, it is a protein, thyroglobulin, क्या है? इनएक्टिव है बेटा, अभी एक्टिव नहीं है। समझ पा रहे हो? तो अगर इस मेम्ब्रेन को बेटा एक जगह से काट के खोल लें और सीधा करें तो फिर आ जाओ इधर। अब यहाँ देखेंगे कि एक्चुअल में सिंथेसिस कैसे होती है, ठीक है। तो देखो अब यहाँ से इधर आ जाओ, देखो ये तो हो गया कौन सा मेम्ब्रेन, ये फॉलिकल वाला, ठीक है, फॉलिकल वाला हो गया। इसके बगल में कौन चल रहा है? ब्लड वेसल चल रही है, ठीक है, ब्लड वेसल, ठीक है। अब यहाँ पर देखो अंदर हमने कहा था ना कि थायरोग्लोब्यूलिन है, तो ये एक प्रोटीन बनाई हमने, ये कौन सी है? थायरोग्लोब्यूलिन है। इसमें कई सारे छोटे छोटे अमाइनो एसिड लगे होंगे। भाई प्रोटीन किससे मिलके बनती है बेटा? अमाइनो एसिड से, ठीक है, तभी तो कहते हैं ना पॉलीपेप्टाइड। लेकिन यहाँ पर एक स्पेशल अमाइनो एसिड होगा, एक स्पेशल अमाइनो एसिड होगा जो हमने यहाँ पर रेड कलर से दिखाया है, ठीक है। कौन सा होगा ये amino acid? Tyrosine amino acid, ठीक है, टायरोसिन अमाइनो एसिड होंगे और भी, लेकिन हमें अभी वहाँ पर ध्यान नहीं देना है, हम टायरोसिन पर देखेंगे। तो हमने कहा कि thyroid ग्लैंड को फंक्शन करने के लिए आयोडीन चाहिए। क्या चाहिए बेटा? आयोडीन। तो ब्लड वेसल्स में कौन घूम रहा होगा? आयोडीन घूम रही होगी, जो होते हुए कहाँ आएगी? अंदर आएगी, ठीक है। तो जब यहाँ पर सिंथेसिस हो रही होगी बेटा, तो इसी आयोडीन को उठा उठा कर कहाँ लगाएंगे? टायरोसिन अमाइनो एसिड पर, किसी पर एक एक और किसी पर दो दो, ठीक है। जहां पर एक लगा होगा मोनो आयोडो, जहां पर दो लगे होंगे डाई आयोडो, ठीक है। लेकिन अब तुम कहोगे कि यहाँ पर तो टी थ्री और टी फोर की बात हो रही है, आप सिर्फ टी वन और टी टू की बात कर रहे हो, ठीक है। तो जब बेटा, जब कहाँ से सिग्नल आएगा, कहाँ से सिग्नल आएगा? pituitary से, ठीक है। ये देखो चला आ रहा है बेटा टीएसएच, कौन चला रहा है? टीएसएच, thyroid stimulating hormone. और ये है टीएसएच का रिसेप्टर, कहाँ? यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर रिसेप्टर है। जैसे ही बाइंड हुआ, जैसे ही क्या हुआ, बाइंड हुआ, सिग्नल अंदर गया और इसको पता चला कि ज़रूरत है बेटा thyroid hormones की, ठीक है। तो इस सिग्नल के रिस्पॉन्स में क्या होगा, क्या होगा, इस प्रोटीन की क्या होगी, यहाँ पर इसको यहाँ से यहाँ ट्रांसफर किया जाएगा और होगी काट छांट। क्या होगी? काट छांट होगी। तो देखो जब यहाँ पर बेटा काट छांट होगी तो देखो ऐसे ही तो दिख रहा है ना, ऐसे ही तो दिख रहा है।
देखो मान लो किसी पर एक आयोडीन लगी, किसी पर दो लगी, किसी पर दो लगी और किसी पर क्या हुई, एक लगी, ठीक है। तो देखो जब काट छाट होगी तो जहां पर दो आयोडीन लगी हैं बेटा, यहां पर एक और लगेगा, एक और आयोडीनेशन होगा। समझ पा रहे हो, समझ पा रहे हो? तो देखो ये पूरे को अगर देखा जाए तो क्या हो गया, टी थ्री हो गया, ठीक है। अब जहां पर दो लगी थी यहीं पर दो और लग जाएं, दो और लग जाएं, तो देखो पूरा क्या हो गया बेटा, टी फोर हो गया। क्या हुआ, टी फोर हो गया, ठीक है। और हम देखेंगे कि ये आयोडीन सिर्फ आयोडीन ही आकर के नहीं लगती है, पूरे अमाइनो एसिड के साथ आकर लगती है। समझ पा रहे हो इस चीज़ को? तो बनते तो हैं यहाँ पर, जब प्रोटीन पर यहाँ पर आयोडीनेशन हो रहा होगा तो मोनो और डाई, लेकिन याद रखो यहाँ डाई वाले पर ही जुड़ेगा आकर, डाई वाले पर ही जुड़ेगा आकर। डाई के साथ मान लो सपोज दो थे, इसी के साथ हमने एक और लगा दिया तो क्या हो गया, ट्राई आयोडो हो गया ना। अब दो वाले के साथ दो वाला पूरा लगा दिया तो क्या हो गया बेटा, टेट्रा हो गया। समझ पा रहे हो? कभी भी ये जुड़ाव यहाँ पर ये मोनो वाले के साथ नहीं होता है, इतना याद रखोगे, इतना याद रखोगे, ठीक है। तो देखो अब वापस ये जाएगा, ये जाएगा इधर यहाँ पर, और होगी काट छाट, और सिर्फ और सिर्फ टी थ्री और टी फोर ही मेम्ब्रेन को क्रॉस करके ब्लड वेसल में जा पाते हैं, बाकी के सब यहीं रह जाते हैं। समझ पा रहे हो? और जो टी थ्री बेटा है यही है मोस्ट इफेक्टिव। कैसा है बेटा? मोस्ट इफेक्टिव है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? किस तरीके से हो रहा है thyroid hormone का सिंथेसिस, क्या इतनी बात समझ में आ रही है बेटा? तो चलो जरा नेक्स्ट पे चलते हैं। अब आखिर क्या फंक्शन है thyroid hormones के, क्या फंक्शन है? तो सबसे पहला फंक्शन बेटा मेटाबॉलिक रेट को कंट्रोल करता है, ठीक है। यहाँ पर क्या करता है, control the basic metabolic rate, ठीक है। और इसी को बीएमआर कह के भी बुलाते हैं, ठीक है। और जब बीएमआर को कंट्रोल करेगा तो किसका मेटाबॉलिज्म कंट्रोल करेगा बेटा? जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, जैसे कि फैट्स, जैसे कि प्रोटीन्स, ठीक है, इन सभी के मेटाबॉलिज्म को क्या करेगा, कंट्रोल करेगा। दूसरी बात, जो ये thyroid hormone है ये क्या करता है, प्लेज रोल, रोल प्ले करेगा किसमें बेटा, in red blood formation, erythropoiesis, ठीक है। ये प्लेज रोल मेंस्ट्रुअल साइकिल पर भी इफेक्ट दिखाता है, इन मेंस्ट्रुअल साइकिल, और इसके लिए किसको इफेक्ट करेगा बेटा, जीएनआरएच को, ठीक है। और ये वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस में भी रोल प्ले करता है बेटा, ठीक है, वाटर इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस में भी रोल प्ले करता है। और यहाँ पर किसको कंट्रोल करेगा, रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम को, ठीक है। अब आ जाओ डिसऑर्डर। अब डिसऑर्डर किसके बेटा, thyroid के, ठीक है। अब thyroid के डिसऑर्डर, हाइपोथायरॉयडिज्म, thyroid hormones का अमाउंट कैसा हो गया, कम हो गया, मतलब thyroid सही से काम नहीं ना कर पा रही है बेटा, तो सिंपल गॉइटर, सिंपल गॉइटर मतलब ये thyroid ग्लैंड का साइज क्या होगा, बढ़ जाएगा बेटा। क्यों बढ़ जाएगा भाई, आयोडीन की कमी से होता है, सबने सुना होगा, सबने सुना होगा। अब आयोडीन की तो कमी है, आयोडीन की कमी है, ब्लड वेसल्स में आयोडीन है नहीं जो हम खींच लें, तो क्या करेंगे, साइज बड़ा करेंगे जिससे कि ब्लड वेसल्स का अमाउंट बढ़े, उससे ज़्यादा से ज़्यादा आयोडीन को खींच सकें, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर साइज क्या होता है, बड़ा हो जाता है। क्रिटिनिज्म क्या है बेटा, जब प्रेगनेंसी के दौरान आयोडीन की कमी होती है तो यहाँ पर बेबी कैसा होता है, एबनॉर्मल होता है। कैसा होता है, एबनॉर्मल होता है, ठीक है। और disturbed menstrual cycle in female, ठीक है। देखा था ना यहाँ कि मेंस्ट्रुअल साइकिल को भी जीएनआरएच से कनेक्शन बना करके कौन कंट्रोल करता है, thyroid hormones. तो जब कम होंगे तो यहाँ पर मेंस्ट्रुअल साइकिल भी डिस्टर्ब होगी, ठीक है। हाइपरथायरॉयडिज्म, हाइपरथायरॉयडिज्म बहुत ज़्यादा हो गया अब hormone, अब क्या होगा, ग्रेव्स डिजीज, ग्रेव्स डिजीज और एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर, एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर क्या होगा, यहाँ पर भी इनलार्जमेंट होगा किसका, thyroid ग्लैंड का, लेकिन इसके साथ जो आंखें हैं ना बेटा वो भी क्या होती हैं, बाहर आ जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ज़रा सा ध्यान रखना, सिंपल गॉइटर हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से, जबकि एक्सोप्थैल्मिक गॉइटर हाइपरथायरॉयडिज्म की वजह से। समझ पा रहे हो इतनी चीज़। यहाँ पर एक चीज़ और होगी, ऐड कर देती हूँ, यहाँ पर वो होता है ठीक है, हाशिमोटो डिजीज। कौन सी डिजीज? हाशिमोटो। हाशिमोटो में क्या होगा? ये ऑटो इम्यून डिजीज है। एंटीबॉडीज आकर के, एंटीबॉडीज आती हैं बेटा, बाइंड करती हैं thyroid पर, और इसका रिजल्ट क्या होगा? thyroid का डिस्ट्रक्शन शुरू हो जाता है। ठीक है, डिस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, अब देखो, अब आ गई ना उसी सेल्स की बात, para follicular cells of thyroid. ठीक है, इसी तरीके से तो था ना thyroid अगर बनाए तो ये फॉलिकल्स थे और इन फॉलिकल्स के बीच में कुछ सेल्स प्रेजेंट थी, कुछ सेल्स प्रेजेंट थी। इन्हीं को क्या कह रहे हैं बेटा? पैरा फॉलिकुलर सेल्स, या फिर इन्हीं को बेटा सी सेल्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सी सेल्स भी कहते हैं। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, इनके बारे में दिया हुआ है group of endocrine cells scattered, मतलब बिखरी हुई बिटवीन thyroid फॉलिकल्स। ठीक है, क्या फंक्शन है इसका? तो ये फंक्शन है बेटा, ये सिंथेसाइज करते हैं, सिंथेसाइज करते हैं एक hormone, क्या नाम है बेटा? कैल्सीटोनिन। ठीक है, कैल्सीटोनिन, या फिर इसी को थायरोकैल्सीटोनिन, क्योंकि thyroid से आ रहा है, थायरोकैल्सीटोनिन। ठीक है, या फिर इसी को बेटा टी सी टी। ठीक है, समझ पा रहे हो इतनी सी बात। अब बेटा क्या होगा, क्या करेगा? कैल्सी मतलब कैल्शियम, टोन मतलब बैलेंस बना के रखेगा। बॉडी में जैसे ही कैल्शियम का लेवल बढ़ा ब्लड में तो क्या करेगा, उसको बोन्स पर चिपकाना शुरू कर देगा। किस पर चिपकाना शुरू करेगा? बोन्स पर चिपकाना शुरू करेगा। तो बताओ हड्डियों को मजबूत करेगा या फिर उनको क्या करेगा, कमजोर करेगा? तो मजबूत करेगा बेटा। ब्लड में जैसे तुमने कैल्शियम खाया, ब्लड में आया, तुरंत उस कैल्शियम को बोन्स पर चिपकाना शुरू कर देगा। लेकिन फिर भी अगर कैल्शियम का लेवल बढ़ा रहता है तो क्या करेगा, किडनी के रास्ते कहेगा निकल। क्या कहेगा? निकल। ठीक है, तो बताओ यहाँ पर ये कैसा हाइपर कैल्शियमिक hormone है या फिर हाइपोकैल्शियमिक hormone है? ब्लड से कैल्शियम को हटा रहा है या फिर बढ़ा रहा है? हटा रहा है ना बेटा। ठीक है, तो ये कैसा है? हाइपोकैल्सेमिक hormone.
समझ पा रहे हो? इसी का उल्टा जस्ट अभी पढ़ेंगे पीटीएच, पैराथायरॉयड hormone, ठीक है। पीटीएच क्या है? पैराथायरॉयड hormone. जब हम देखेंगे अभी पैराथायरॉयड ग्लैंड को तो देखेंगे कि वहां पर फंक्शन बिल्कुल जस्ट उल्टा है बेटा, किससे? यहाँ पर कैल्सिटोनिन से। समझ पा रहे हो बेटा? तो आज की क्लास में हम लोगों ने thyroid gland को डिस्कस किया और वहां पर प्रेजेंट पैराफॉलिकुलर सेल्स को डिस्कस किया। पढ़िए बेटा, रिवाइज कीजिए और एग्जाम की तैयारी अच्छे से करते रहिए। Thank you.